मैंने पहले ही कहा कि हिमाचल के उज्जवल भविष्य में टूरिज्म की एक बहुत बड़ी ताकत है। टूरिज्म वो क्षेत्र है जहां कम से कम लागत से अधिकतम लोगों को रोजगार मिलता है और भारत दुनिया के टूरिज्म के आकर्षण का केंद्र अब बनता चला जा रहा है। पहले लोग ताजमहल से अधिक कुछ ज्यादा परिचित नहीं थे, अब हिंदुस्तान को जानने समझने का विश्व में एक आकर्षण पैदा हो रहा है। आप देखिए, 2013 में हमारे देश में विदेश के जो टूरिस्ट आए उसकी संख्या थी 70 लाख 2013 में, और 2017 में ये संख्या बढ़कर के 1 करोड़ हो गई। यानी आप करीब करीब 45% की वृद्धि इसमें हो गई। 2013, और टूरिस्ट जब आता है बाहर का तो पैसे भी खर्च करता है और उसी से वहां रोजी रोटी की संभावनाएं बनती है। एक अनुमान है 2013 में जो टूरिस्ट आए करीब 18 बिलियन डॉलर उन्होंने खर्च किया, जबकि 4 साल के भीतर भीतर ये टूरिस्टों का खर्च करने का दायरा है वो 18 बिलियन से बढ़कर के 27 बिलियन डॉलर हो गया, करीब करीब 50% वृद्धि। यानी ये पैसे भी सामान्य मध्यम वर्गीय परिवारों के पास पहुंचते हैं और उसका लाभ होता है। 2013 में भारत में अप्रूव्ड होटल्स 1200 थी। 4 साल के भीतर भीतर ये अप्रूव्ड होटल की संख्या 1200 से बढ़कर के 1800 हो गई, सिर्फ 4 साल के अंदर। इसमें भी इतनी बड़ी वृद्धि देखी गई है। ये टूरिज्म का सफलता की दिशा में आगे बढ़ने वाला क्षेत्र है। एक वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है जो ट्रैवल और टूरिज्म का रैंकिंग करता है, कॉम्पिटिटिवनेस का रैंकिंग करता है। आपको जानकर के खुशी होगी कि हमारी सरकार आने के पहले हम 65वें नंबर पर पड़े थे, चार साल के भीतर भीतर टूरिस्ट के मानदंड की दृष्टि से जो सुधार करने चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर में बदलाव करना चाहिए, कनेक्टिविटी में बदलाव करना चाहिए, होटलों की व्यवस्थाओं में बदलाव करना चाहिए, नागरिकों की सुरक्षा का विश्वास पैदा होना चाहिए, ये सारे मानदंड के आधार पर दुनिया मूल्यांकन करती है। हमारी सरकार आने के पहले जहां हम पैंसठ नंबर पे खड़े थे, आज मुझे खुशी है कि अब हम चालीसवें स्थान पर पहुंच गए हैं और पच्चीस के नीचे लाने की कोशिश है हमारी। और इसके कारण दुनिया के टूरिस्टों को इन मानदंडों के आधार पर टूरिज्म के अंदर हमने ई वीजा भी शुरू किया। ई वीजा के कारण भी विदेशी पर्यटकों को वीजा की कठिनाइयों से मुक्त होकर के बड़ी सरलता से भारत में आने का अवसर प्राप्त हो रहा है और उसका लाभ मिल रहा है।